दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे sleepless ai के ai coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। एक अच्छा खासा ब्रेकआउट इसके प्राइस में अभी करेंटली देखने को मिला है, जहां पर 2.1 यूएसडी पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। 2.25 वाला लेवल इसने ट्राई किया। कल से अभी तक ऑलमोस्ट 80-90% से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिला। एक अच्छे स्टेबिलिटी इस लेवल पर देखने को मिल रही है। अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस के थ्रू इस कॉइन को बाय किया हुआ है, होल्ड किया, तो आपके पोर्टफोलियो में 100% से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। अब इस कॉइन के क्विक टारगेट क्या रहेंगे as a trader, long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बना रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करें इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। Crypto queries, updated level, signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपने क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 2.12 यूएसडी पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है, 2.25 वाले लेवल ट्राई किया। डेली का चार्ट ओपन करें तो जो दो दिन पहले बिटकॉइन में फ्लक्चुएशन देखने को मिली, वहाँ इस कॉइन में 1.8, 1.9 यूएसडी वाले लेवल से ड्रॉप देखने को मिला। 1.28 वाला लो इस कॉइन ने बनाया, वहाँ से वापस बाउंस बैक करके और ऑलमोस्ट 80-90% का ब्रेकआउट इस कॉइन में दो दिनों में देखने को मिला है, जहां पर बिटकॉइन ने नया ऑल टाइम हाई बनाया है। अपना जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई है उसको टेस्ट किया 69,000 वाले लेवल से एग्जैक्टली बीटीसी को रिजेक्शन फेस करने को मिला और वहां से अभी 66,000 यूएसडी के अराउंड में बीटीसी ट्रेड कर रहा। आल्ट्स में अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। उसके बाद इस फ्लक्चुएशन के बाद जो भी ओवरऑल बुलिश कॉइन्स थे वो कॉइन्स जो है वो वापस मूव करके अपने प्रीवियस लेवल को ब्रेक करके नए लेवल्स को ट्राई कर रहा है। इस कॉइन ने प्रीवियसली 1.98 तक का लेवल ट्राई किया था, जहां से इस कॉइन में 1.7, 1.8 यूएसडी की एक अच्छी खासी स्टेबिलिटी थी। वहां से हमें रिसेंटली ड्रॉप देखने को मिला। अभी भी आपके पोर्टफोलियो में एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। बिनांस लॉन्च पूल का ये प्रोजेक्ट है, 0.03 यूएसडी पर लिस्टिंग हुई थी, 2.58 यूएसडी वाला लेवल इसने ट्राई किया। जनवरी के स्टार्टिंग में ये कॉइन लिस्ट हुआ, उसके बाद में इस कॉइन ने 2 से 3 बार 0.90 और 1 यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया। कुछ लाइंस मैंने आपको ड्रॉ करके प्रीवियस वीडियो में शेयर किया था, जहां पर हमने 2-3 बार इस कॉइन में 1 यूएसडी के अराउंड में एंट्री ली, 1 यूएसडी 0.95 के अराउंड में, और ये जो ब्रेकआउट है इस ब्रेकआउट को हमने ग्रैब किया। रिसेंट की अगर हमारी एंट्री की बात करें तो 24 ऑफ जनवरी को हमने एक एंट्री सजेस्ट की थी जो कि 1 यूएसडी और 0.90 की थी। उसके बाद 31 को एक वीडियो शेयर किया था जिसमें हमने 0.1, 1.2, 1.05 की एंट्री सजेस्ट की थी, जहां पर 1.02 तक का लो इस ने बनाया था।
ये हमारी लेटेस्ट एंट्री इस कॉइन में थी। इसके बाद इस कॉइन ने ब्रेकआउट लिया, इसके बाद ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। वहाँ से जो क्विक टारगेट बताए थे, शॉर्ट टर्म के टारगेट बताए थे, एज इट इज इस कॉइन ने हिट किए। ट्वेंटी ऑफ फेब को जो मैंने वीडियो शेयर किया था इस कॉइन का, जिसमें मैंने क्विक टारगेट और शॉर्ट टर्म के टारगेट बताए थे, जिसमें 1.8 और 1.95 ये क्विक टारगेट बताए थे, जिन लेवल्स को इस कॉइन ने यहाँ हिट किया था। ऑलमोस्ट सिक्सटीन फेब के को 1.98 वाला लेवल ट्राई किया, उसके बाद भी इस कॉइन ने यहाँ पर मूव करके 1.9 यूएसडी वाला लेवल वापस ट्राई किया था। तो आपने क्विक प्रॉफिट जनरेट किया होगा। शॉर्ट टर्म में 2.1, 2.2 यूएसडी का टारगेट बताया था, जिसको इसने अभी हिट किया है, और आपने अच्छा प्रॉफिट इस कॉइन के थ्रू जनरेट किया होगा। या आपने अगर अभी तक होल्ड किया है, हमने जो आपको एंट्री सजेस्ट की थी वहाँ से आपके पोर्टफोलियो में अच्छा प्रॉफिट होगा। देखिए आपको ध्यान रखना है, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई अगर रखेंगे तो बैक टू बैक जो कॉइन्स आपके पाँच से छः कॉइन्स आपने ऐड की है, बैक टू बैक कॉइन्स में मूवमेंट होगा। ऐसा नहीं है कि बिटकॉइन अगर बढ़ रहा है, बिटकॉइन ब्रेकआउट ले रहा है तो सभी कॉइन्स ब्रेकआउट लेंगे। अभी हमने देखा पिछले सात आठ दिनों से जितने भी मीम कॉइन्स थे, मीम कॉइन्स में अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला। उसके बाद एआई के कॉइन्स में हमने बीच में ब्रेकआउट देखा, या जो न्यूली लिस्टेड कॉइन थे उनमें ब्रेकआउट देखा। तो ऐसे बैक टू बैक अलग अलग कैटेगरी के कॉइन्स में मूवमेंट होता है, और यही चीज़ें हम आपको बताते हैं कि अलग अलग कैटेगरी के कॉइन्स आप ऐड करें। लेयर वन कॉइन, वेब थ्री के coin, A I coin, gaming coin, इस टाइप के कॉइन्स आपके पोर्टफोलियो में ऐड होने चाहिए। अभी यहाँ पर जिन्होंने प्रॉफिट बुक किया है या किसी भी टाइप से हमारे वीडियोस हेल्पफुल रहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताया करें। डेली के चार्ट में हम टेक्निकली अगर बात करें तो 1.7 यूएसडी वाला जो लेवल है वो इस कॉइन को एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था। उससे पहले 1.4 यूएसडी वाला लेवल, जिस लेवल से यहाँ ये जो लाइन ड्रा की है मैंने, इस लेवल से बार बार इसको रिजेक्शन फेस करने को मिला था। ये 1.4 वाला लेवल है, यहाँ रिजेक्शन फेस करने को मिला, ड्रॉप हुआ। फिर यहाँ से जैसे ही इसने फोर आवर की और डेली क्लोजिंग 1.4 से ऊपर की, मैंने बताया था कि इस जैसे ही इससे ऊपर ये कॉइन डेली क्लोजिंग करेगा, बहुत जल्दी 1.7 से लेकर 1.8 को ट्राई करेगा। इसने ट्राई किया, फिर अपने सपोर्ट लेवल को इसने टेस्ट किया था यहाँ पर, फिर यहाँ भी रिसेंटली टेस्ट किया। तो ये एक सपोर्ट जोन है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है जिससे नीचे इसकी प्राइस देखने को नहीं मिलेगी। और उस 1.7 यूएसडी वाला जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको अब इसने क्रॉस किया है। 2 यूएसडी वाला रेजिस्टेंस लेवल था, उससे भी ऊपर हमें आ, कल, कल की जो क्लोजिंग है वो 2 यूएसडी से नीचे देखने को मिली है। अभी ये कॉइन 2 यूएसडी से ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा। आज ये कॉइन 2 यूएसडी से ऊपर ऊपर मेंटेन रहे और इसको सपोर्ट बनाए तो वहाँ से वापस बाउंस बैक करके 2.35 वाले अपने रेजिस्टेंस लेवल को ट्राई करेगा, और उसके बाद में 2.7 यूएसडी वाला, 2.75 यूएसडी वाला रेजिस्टेंस जोन है। तो किस लेवल पर स्टेबिलिटी मेंटेन करता है आज, आज अगर ये कॉइन 2 यूएसडी से ऊपर ऊपर रहता है तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस हमें वापस से इसकी प्राइस में देखने को मिलेगा, और अपना जो रिसेंट वाला 2.25 वाला लेवल है उसको भी ये ब्रेक करेगा। वीकली में अगर बात करें तो वीकली में 1.5 यूएसडी वाला इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन यहाँ पर, उसके बाद में 1.9 यूएसडी वाला जो लेवल है वो अभी इसके लिए रेजिस्टेंस लेवल है, जिससे ऊपर अभी ट्रेड को तो कर रहा है लेकिन इसको सपोर्ट नहीं बनाया है।
1.9 को सपोर्ट बना लेता है, उसके बाद में 2.4 यूएसडी वाला जो लेवल है वो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। अभी क्विक टारगेट की बात करें, जहां आपने किसी लेवल पर इस कॉइन को अभी कल या दो दिन पहले बाई किया 1.5, 1.6 पर, क्विक एग्जिट होना चाहते हैं, फर्स्ट टारगेट आपका 2.3 यूएसडी रहेगा, जहां पर आपको 60% पार्ट सेल आउट करना है। यहाँ 2.25 को भी ट्राई किया है, थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट कर सकता है 1.9 या 2 यूएसडी तक, वहाँ से वापस बाउंस बैक करके और 2.25 को हिट करके और 2.3 को इजीली ट्राई करेगा। सेकंड टारगेट 2.45 रहेगा, जो कि आपको 40% पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से 60-40 के रेशियो में इन दो लेवल्स पर सेल करना है। देखिए 2.35 रेजिस्टेंस लेवल है, वहाँ से रिजेक्शन की पॉसिबिलिटी रहेगी, इसलिए आपको सेकंड टारगेट के लिए थोड़ा वेट भी करना पड़ सकता है। इसलिए ध्यान रखना है कि फर्स्ट और सेकंड टारगेट पर प्रॉपर जो पार्ट बताए हैं 60-40 के रेशो में सेल करना है। जो शॉर्ट टर्म वाले हैं, जो थोड़ा वेट कर सकते हैं, टू थ्री वीक्स का या वन मंथ तक का वेट कर सकते हैं, वो 2.65 तक का टारगेट रखेंगे। ओवरऑल बुलिश कॉइन है, web three plus A I gaming platform है, लॉन्च पूल का कॉइन है और अपने जो प्रीवियस हाई है इसको ये बहुत जल्दी ब्रेक करेगा और ये एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस लेवल भी रहेगा। तो ध्यान रखना है शॉर्ट टर्म का टारगेट, यानी कि आप वन मंथ वेट कर सकते हैं, तभी आपको शॉर्ट टर्म का टारगेट रखना है। एंट्री जिन्होंने नहीं ली है, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, हमें मार्केट में अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। स्पॉट के अंदर थोड़ा वेट करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा वेट करिए। कॉइन्स में अभी लगभग लगभग सभी कॉइन्स ऊपर वाले लेवल पर ट्रेड कर रहे हैं। अगर किसी कॉइन में ऐसी पॉसिबिलिटी है जहां से वो एक अच्छा खासा ब्रेकआउट ले सकता है, ड्रॉप नहीं होगा, हमारी तरफ से आपको एंट्री शेयर की जाएगी। आपको वीडियोस वॉच करते रहना है। जो भी कॉइन में एंट्री लेवल्स वाला थंबनेल आपको मिलता है उसे भी ज़रूर वॉच करना है। इसके अलावा कोई भी कॉइन आप जितने टाइम होल्ड करना चाहते हैं होल्ड कर सकते हैं, उससे रिलेटेड अपडेटेड लेवल्स अगर शेयर किए जाते हैं वो वीडियो भी आपको वॉच करना है। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.